बूचा में जो तबाही हुई उससे यही लगता है कि मानफता पूरी तरह से शमसार हो चुकी है ऐसी बरबरता निर्दोश नागरिकों के साथ की गई मूचा को रूसी सनिकों ने मौत का टीला बना दिया है लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी शहरों पर रूस महरबान रहा है यूकरेन के कई शहरों पर कहर बनकर तूट पड़ा है रूस शहर के शहर खंडर हो गए है युद्ध में दया का भाव कहां होता है अगर होता तो होस्टो मेल की सडकों पर अधजले शवों का अमबार नहीं होता रूसी मिसाईले होस्टो मेल में तबाही का वो मंदर ले आई जिन्हें देख कर रूह काफ जाती है कितना दर्दनाक है ये देखना कि शहर की सडकें लाशों से पटी पड़ी है बीचते वक्त के साथ रूस और जादा खतरनाक होता जा रहा है रूस की मिसाईले तोप और टैंक के सामने जो भी आ रहा है खाक हो जा रहा है होस्टो मिल में जिस तरह से रूस में बरबादी बरपाई है दिलकुल वैसा ही खारकीव में किया है खारकीव के एम्यूजमिन पार्क में रूसी हमले की भयानक तस्वीरे सामने आई है बताया ज़ा रहा है कि खारकीव के सुवविडस्की में रूसी हमले में साथ लोगों की मौत हुई है जबके तीस दर जादा लोग यहां सखमे हुए है इसी तरह यूकरेन की पोर्ट सिटी ओडेसा पर भी रूस ने एक बार फिर कहर बर पाया है यहां रूस ने मिसाइल हमला किया है ओडेसा के पोल्टावा इलाके में तेल रिफाइनरी पर हुए हमले के बाद भी शोड़ाग लगी रूस ने दावा किया है कि उसने ओडेसा में यूकरेन के तीन तेल स्टोरेज को तबाह कर दिया बताया ज़ा रहा है कि यहीं से निकोलीव में यूकरेन की फाज को मदद दी जा रही थी रूस पूरी ताकत से यूकरेन को घुटने टेकने पर मजबूर कर रहा है मगर यूकरेन भे डट कर खड़ा है चर्निहीव में सटको पर यूकरेनी टैंकर देखने को मिले लोगों ने चर्निहीव में यूकरेनी सिन्य का अभिवादन किया और उनका उस्ताफरधन किया रूस और यूकरेन के युद्ध का परिडाम क्या होगा ये तो समय बताएगा मगर इतना सरूर है कि फिलहाल इस युद्ध से तबाही बढ़ती जा रही है पूचा से गवरो सावंद और कीव से राजेश पवार के साथ आज तक भी रहो